सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रीमियर एनर्जीज लिमिटेड स्टॉक के बारे में। दोस्तों रिसेंटली हमने देखा कि यहाँ पर आईपीओ लिस्ट हुआ, शानदार लिस्टिंग गेन मिली, स्टॉक गिरा, उसके बाद एक रिवर्सल दिखा, रिवर्सल के बाद एक और बड़ा जंप दिखा जो कि आज के दिन की तेज़ी है, जो कि जहाँ पर दोस्तों मॉर्निंग के टाइम एक अच्छा खासा जंप था जो ऑलमोस्ट सत्रह अठारह परसेंट तक स्टॉक भाग चुका था, बट उसके बाद कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी हुई। देखिए मार्केट में भी आज प्रेशर रहा एंड स्टॉक में ऑलमोस्ट अभी के टाइम जो क्लोजिंग हुई है वो नाइन परसेंट टेन परसेंट तक की हमें अपसाइड की देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल टेन परसेंट के साथ क्लोजिंग हुई है। तो ये तेज़ी आगे कहाँ तक जाएगी एंड उसी के साथ साथ बहुत सारे लोग ट्रैप भी बोल रहे हैं कि यहाँ पे ट्रैप हो रहा है, तो वो भी हम समझेंगे कि ट्रैप हो रहा है नहीं हो रहा है, long term short term medium term क्या व्यू मेरा है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बट इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपना खुद का भी रिसर्च जरूर कीजिएगा बाई एंड सेल करने से पहले। अब देखिए अभी के टाइम यहाँ पे लास्ट फाइव डेज में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा स्टॉक में। देखिए सेलिंग भी हुई थी, बट ओवरऑल अगेन जितना भी स्टॉक गिरा था जो लिस्टिंग गेन डे वाले दिन ऑलमोस्ट सारा रिकवर हो गया और वहाँ से भी टेन परसेंट हमें अपर देखने को मिल रहा है। आज का सबसे पहले डेटा चेक कर लेते हैं, कंपनी से रिलेटेड एक न्यूज़ भी निकल के आई है, उसको भी कवर करेंगे। तो दोस्तों अभी के टाइम यहाँ पे स्टॉक आपका ओपन होता है एक हज़ार दस रुपये के लेवल पे, उसी के साथ साथ यहाँ पे लो लगाता है नौ सौ बयासी रुपये का एंड वहाँ से हाई लगाता है ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये का, जहाँ पे कंपनी की जो अपर सर्किट दोस्तों रेंज होती है वो होती है आपके बारह सौ पाँच रुपये की। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो स्टॉक है वो यहाँ पे अट्ठारह परसेंट तक आज जंप कर जाता है। कल भी हमें एक बहुत बड़ा इतना ही जंप देखने को मिला एंड आज भी ऑलमोस्ट उसी के पास जंप हमें नजर आया है। वही अगर मैं बात करूँ टोटल वॉल्यूम्स की, तो यहाँ पर आपकी वॉल्यूम्स होती है चार करोड़ सैंतालीस लाख, जहाँ पे टोटल वैल्यू ऑफ ट्रेड की बात की जाए तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पाँच हज़ार करोड़ के वैल्यू के शेयर आज ट्रेड होते हैं। उसमें से यहाँ पर आपकी बारह परसेंट क्वान्टिटी ही डिलीवरी होती है, जिसमें हमें क्या देखने को मिल रहा है, बारह को भी हम ऑलमोस्ट मान सकते हैं कि टोटल नब्बे परसेंट यहाँ पर जो है क्वांटिटी ऑलमोस्ट आज इंट्राडे में निकली है। सिर्फ जो डिलीवर हुई है, जिन लोगों ने बाई किया है, बाई करके होल्ड किया है मंडे के लिए कि हाँ भाई मंडे को भी भागेगा, वो सिर्फ बारह परसेंट लोग ही है। टोटल यहाँ पे जो नाइन्टी परसेंट जो क्वांटिटी है वो सिर्फ इंट्राडे में ही, आज ही बेच के आज ही खरीद के आज ही बेचा है। मॉर्निंग के टाइम मान लो खरीद लिया, उसके बाद जैसे ही टेन परसेंट मिला एग्जिट हो गए, या फिर यहाँ पे जब हाईएस्ट अठारह परसेंट भागा था वहाँ पे बाई किया एंड फिर गिरा तो वहाँ पे एग्जिट हो गए लॉस लेके। तो मतलब मैक्सिमम इंट्राडे हुआ है, डिलीवरी बहुत कम उठाई गई है। और ये चीज़ कल भी हुई थी, कल मैक्सिमम इंट्राडे हुआ था, डिलीवरी सिर्फ ट्वेंटी परसेंट के आसपास ही थी, पंद्रह बीस परसेंट के आसपास, और, और आज भी जो है आज की डिलीवरी और कम हो चुकी है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि मैक्सिमम लोग इंट्राडे में प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। अब देखिए सिंपल सी चीज़ है, जब एक ही दिन में स्टॉक बीस बीस परसेंट भागेगा तो प्रॉफिट बुकिंग तो होगी इंट्राडे व्यू के हिसाब से। तो अभी के टाइम ये है कि लॉन्ग पोजीशंस कम बन रही है, इंट्राडे में यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट बुक हो रहा है। और उसी के साथ साथ अब न्यूज़ क्या है वो मैं आपके साथ कवर कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर कंपनी को एक ऑर्डर मिला है। अब ये यहाँ पर कंपनी को ऑर्डर किस चीज़ का मिला है, सोलर वाटर पंप सिस्टम का दोस्तों कंपनी का और कंपनी को ऑर्डर मिला है। आठ हज़ार पिचासी सोलर वाटर पंप्स का कंपनी को ऑर्डर मिला है, जिसमें इस ऑर्डर की वैल्यू कितनी है, इस ऑर्डर की दोस्तों वैल्यू है दो करोड़। अब ये ऑर्डर यहाँ पर कल आ, हमें देखने को मिला था कल शाम को, तो उसकी वजह से आज भी हमें जो है एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें नज़र आया है। तो ये ऑर्डर अच्छी बात है, लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से ये सारी चीज़ें बेटर है। कंपनी को ऑर्डर मिले, पीएम कुसुम योजना की तरफ से यहाँ पर ऑर्डर मिला है, तो ये एक अच्छी चीज़ है फ्यूचर ग्रोथ के हिसाब से। दोस्तों ये ऑर्डर यहाँ पर कोई आज ही कंप्लीट नहीं हो जाएगा, ये आने वाले समय में कंप्लीट होगा और आने वाले समय में और भी कंपनी को ऑर्डर्स जो है वो मिलेंगे। तो शॉर्ट टर्म व्यू क्या है, लॉन्ग टर्म व्यू क्या है, वो यहाँ पर आप समझ लेते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे लोगों के मेरे मेरे पास मैसेज आए कि सर Premier Energy को यहाँ पर अभी के टाइम खरीद लिया जाए क्या। देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि अभी के टाइम आप बाई कर रहे हो, चलो ठीक है, कि बहुत सारे लोगों के जब ये स्टॉक एक हज़ार एक सौ पचास के लेवल्स पे था तब मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि इसको बाई करें क्या। जब ये एक हज़ार एक सौ अस्सी पे गया तो बहुत सारे लोग कमेंट्स आए थे कि इसको अब बाई करें क्या। तो देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि आप इसको बाई, चलो बाई करने का आपके माइंड में ख्याल आया तो आपने बाई करने के पीछे लॉजिक क्या है। क्या आपको यहाँ पर कोई न्यूज़ देखने को मिल रही है कि हाँ भाई कंपनी को रिसेंटली अभी के टाइम आज ही के दिन कोई बड़ा ऑर्डर मिला हो, या फिर कंपनी में कुछ बड़े अनाउंसमेंट्स होने हो, ऐसी कोई न्यूज़ निकल के आ रही है, या फिर यहाँ पे आपको ये न्यूज़ दिखने देखने को मिल रही है कि कोई बड़ा फंड हाउस यहाँ पे एंट्री लेके बैठा है। तो इंपॉर्टेंट यही है कि आप यहाँ पे सिर्फ तेज़ी को देख के बाई कर रहे हो, जो कि फोमो में आके कि कहीं ये स्टॉक मेरे हाथ से निकल ना जाए। बहुत सारे लोगों ने बाई किया होगा 1180 पे, 1150 पे, 1130 पे, इस प्राइस पे भी बाई किया होगा। चलो लॉन्ग टर्म के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, बट शॉर्ट टर्म के लिए भी लेके बैठ गए। अब यहाँ पे जिसने 1180 पे बाई किया है वो शॉर्ट टर्म के लिए लेके बैठा है। अब मेरे पास कमेंट्स आ रहे कि भाई यहाँ पर जो है कि अब क्या करें, स्टॉक तो गिर गया है। तो उसके पीछे लॉजिक क्या है, आपने जो बाई किया उसके पीछे लॉजिक क्या है। अब बहुत सारे लोग ये भी कब बोल रहे हैं कि भाई फंडामेंटल अच्छा था इसलिए मैंने लॉन्ग टर्म ग्रोथ अच्छी है रिन्यूएबल का, इसलिए मैंने बाई कर लिया। तो दोस्तों ये जो है कि फंडामेंटल तो अभी थोड़ी अच्छा हुआ है, दो दिन पहले जब ये 820 पे भी मिल रहा था तब भी तो फंडामेंटल सेम ही था। अभी ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ दो दिन में कंपनी का फंडामेंटल चेंज हो गया है। वही सेम फंडामेंटल जब आठ सौ आठ सौ बीस, आठ सौ पचास पे था, वही सेम फंडामेंटल था और अभी भी सेम फंडामेंटल है। बस इंपॉर्टेंट यही है कि लोग फोमो में आके क्या करते हैं कि बड़ा फंड लगाते हैं। तो यही है कि फोमो में आके कभी भी स्टॉक में, किसी भी स्टॉक में, हालांकि दोस्तों प्रीमियर एनर्जी कंपनी बढ़िया है, बट बढ़िया स्टॉक हो या फिर घटिया स्टॉक हो, किसी भी स्टॉक में फोमो में आके, मान लो स्टॉक बहुत ज़्यादा भाग चुका है तो फोमो में आके वहाँ पे ऐड नहीं करना है। ये इंपॉर्टेंट, आप ये बात आपको ध्यान रखनी है। Premier Energy की बात की जाए तो शॉर्ट टर्म पर्पज़ के हिसाब से ऑलरेडी स्टॉक जो है वो फिफ्टी परसेंट भाग चुका है। आठ सौ रुपये का लो लगाया था, आठ सौ रुपये के लो लेवल से स्टॉक बारह सौ रुपये के आसपास गया, तो ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पर फिफ्टी परसेंट तक का जंप दिख चुका है। तो शॉर्ट टर्म में तो ऑलरेडी एक अच्छा जंप हमें नज़र आ चुका है। अब जो लोग इसको बेकार स्टॉक बोल रहे थे वही लोग अब इसको अच्छा स्टॉक बोलने लग गए। तो वही सिंपल सी चीज़ है कि लोग न तो फंडामेंटल देख रहे हैं, न ही कंपनी के बिजनेस ग्रोथ की देख रहे हैं, बस प्राइस देख रहे हैं, प्राइस बड़ा है कंपनी अच्छी है, प्राइस गिर रहा है कंपनी बेकार है। यही सिंपल। जिस दिन आप कंपनी के बिजनेस को समझना शुरू कर दोगे तो प्राइस गिरेगा तो भी आपको कंपनी अच्छी लगेगी, और उस गिरते प्राइस में जब आप बाई करोगे कंपनी के बिजनेस को देख के तो जब प्राइस बढ़ेगा तो वहाँ पे आपको प्रॉफिट होगा।
अभी के टाइम जो अभी 1150 पे, 1180 पे, 1120 पे जो भी बाई कर रहे हैं ना शॉर्ट टर्म पर्पस के हिसाब से, वो बिजनेस नहीं देख रहे, वो ना कंपनी के फाइनेंशियल्स देख रहे, कुछ भी नहीं देख रहे, वो सिर्फ देख रहे हैं तेजी, तेजी को देख के बाई कर रहे हैं, वही है। एंड अभी देखिए कंपनी का लॉन्ग टर्म ग्रोथ बेटर है। कंपनी यहाँ पे solar cell, solar module and solar panels जो है उनके मैन्युफैक्चरिंग में लगी हुई है, सोलर वाटर पंप्स वगैरह कई सारे दोस्तों सोलर से रिलेटेड जो इक्विपमेंट्स है वो यहाँ पे कंपनी बनाती है। तो ऑर्डर बुक तो कंपनी की बेटर है, कंपनी के पास ऑर्डर्स भी अच्छे हैं, कंपनी के पास कस्टमर्स भी अच्छे हैं, तो बिजनेस ग्रोथ तो बेटर है। बट अभी के टाइम शॉर्ट टर्म पीरियड के हिसाब से थोड़ा सा ओवरबॉट होते हुए नजर आ रहा है। फिफ्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप पहुंचते हुए देखने को मिल रहा है और उसी के साथ साथ यहाँ पे कंपनी का पीई रेशियो हो चुका है दो सौ के ऊपर। अब यहाँ पे क्या है कि दो सौ के ऊपर कंपनी का पी रेशियो हो चुका है, तो अब यहाँ पे हमें इंतजार किस चीज़ का रहेगा, कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स का, जो कि ऑलमोस्ट हमें देखने को मिल जाएंगे दो महीने बाद। तो दो महीने बाद जब कंपनी के क्यू टू के रिजल्ट्स आएंगे तो वहाँ पे जैसे ही अगर रिजल्ट्स हमें अच्छे देखने को मिलते हैं तो उस वजह से दोस्तों क्या हो जाएगा, पी रेशियो ड्रॉप हो जाएगा। तो हमें बस यहाँ पे चाहिए कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स बेटर एंड बेटर आएंगे तो पी ड्रॉप होगा एंड पी ड्रॉप होने के बाद अगेन कंपनी को वैल्यू देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए मेरा क्या व्यू है, लॉन्ग टर्म आने वाले तीन से चार साल पाँच साल रिन्यूएबल की थीम है। यहाँ पर मैं स्टॉक को लेके मैं ऑलमोस्ट लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से लेके तीन से चार साल पाँच साल के लिए भूल जाऊँगा। रही बात शॉर्ट टर्म की, तो शॉर्ट टर्म पर्पस के हिसाब से देखिए ऐसा है कि यहाँ पे एक अच्छा जंप स्टॉक ने दिया, जहाँ पे स्टॉक जब यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी थी स्टॉक में, तो मैंने आपको एक अपडेट दिया था कि स्टॉक जो है वो यहाँ पर ऐड करने लायक है। दोस्तों मैं खुद ऐड करूँगा। जब ये स्टॉक आठ सौ पचास पे आया था, तो आप मेरा पुराना वीडियो भी चेक कर सकते हैं, रिसेंटली तीन चार दिन पहले का आठ सौ पचास पे आया था, तो मैंने आपको एक अपडेट दिया था कि नौ सौ नब्बे की लिस्टिंग आठ सौ पचास पे मिल रहा है, ऊपर के लेवल से सिंगल डे में सोलह सत्रह परसेंट गिर चुका है। अब सोलह सत्रह परसेंट की गिरावट हुई है तो मैं यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो में ऑलमोस्ट मान लो सौ शेयर खरीदने का फंड है तो चालीस शेयर ऐड करूँगा, फोर्टी परसेंट अमाउंट ऐड करूँगा and next forty percent add amount add करूँगा सेवन से सेवन हंड्रेड फिफ्टी पे। वन से सेवन हंड्रेड फिफ्टी पे नहीं आया, एट हंड्रेड से रिवर्सल हुआ, बट वही फोर्टी परसेंट अमाउंट में मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्टी थर्टी फाइव परसेंट। तो अब देखिए शॉर्ट टर्म में इतना पैसा मिल चुका है तो शॉर्ट टर्म पीरियड के हिसाब से मैं नॉर्मली प्रॉफिट को बुक करूंगा, शॉर्ट टर्म पीरियड के हिसाब से प्रॉफिट को बुक करूंगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे रिन्यूएबल है, रिन्यूएबल है। देखिए रिन्यूएबल है, लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से रिन्यूएबल है, और शॉर्ट टर्म में जैसे ही पाँच परसेंट गिरेगा ना तो वो सारे रिन्यूएबल को भूल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे हुआ था, सभी लोग बेकार स्टॉक बोल रहे थे। तो वही चीज़ है, शॉर्ट टर्म में मैं कहीं ना कहीं प्रॉफिट को बुक करने की कोशिश करूंगा एंड लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से एज इट इज़ मैं अपनी होल्डिंग को ऐसे ही रखूंगा। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल दोस्तों था अपना बारह सौ का, वो ऑलमोस्ट हिट हो चुका है। फिबोनाची के हिसाब से दोस्तों ये लेवल निकल के आ रहा था, तो वो यहाँ पे अपना हिट होते हुए नज़र आ चुका है। जैसे कि यहाँ पे एक लेवल था ग्यारह सौ सात रुपये का, तो ग्यारह सौ सात रुपये का लेवल ब्रेक हुआ। ब्रेक होने के बाद अभी जो क्लोजिंग भी उसी के आसपास हुई है। नेक्स्ट इसका है तेरह सौ का लेवल, बट यहाँ से कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूँ तो स्टॉक अभी 1107 के लेवल से थोड़ा सा रिट्रेस्ट कर रहा है, तो ऐसे में इंपॉर्टेंट इसका सपोर्ट बनेगा यहाँ पे 1140। 1140 के लेवल्स पे कहीं ना कहीं ये होगा कि ये 1140 पे सपोर्ट लेके एक रिवर्सल यहाँ पे दिखा सकता है। बाकी अभी के टाइम थोड़ा सा रुक सकता है, 3-4 दिन, 10 दिन, 15 दिन, उसके बाद अगेन एक ट्रेंड कंटिन्यू रख सकता है। फ्रेश एंट्री का शॉर्ट टर्म पर्पस के हिसाब से कोई व्यू नहीं है, लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से बेटर है। गिरावट अगर मान लो कि अगेन 1050 एंड अगेन मान लो कि 950 के लेवल्स पे अगर मिले तो वहाँ पे मैं कहीं ना कहीं ऐड करने की कोशिश करूँगा। Thank you.